हेलो दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं पॉबजी को लेकर इंडियन गॉर्वेट के तरफ से एक न्यूज आया है जिसमें बदाया जा रहा है इंडिया में पॉबजी को बैन किया जा रहा है क्यों किया जा रहा है और इस लिस्ट में कितनी अप्लिकेशन आ जैसे कि आप लोगों पता है कुछ तैम पहले इंडियन गौरॉमेट ने टिक्टोग के साथ साथ 59 अप्लिकेशन को बैंड कर दिया 39 अप्लिकेशन को बैन करने के बाद कुछ 3rd party अप्लिकेशन ऐसे है जिसके मदद से कुछ लोग यहाँ पे TikTok अप्लिकेशन को यूज कर रहे थे तिक आपको Play Store पे VPN रर्वो हो गया इस तरह के कई सारे अप्लिकेशन देखनी को मिल जाते हैं पें इंडियन गव्यर्मेट ने फिर से एक अप्प्रा लिया है और यहाँ पे 47 अप्लिकेशन को बैन कर दिया है जैसे की टिक टक की तरह सेम था जैसे टिक टोक लाइक हो गया भीवẩ लाइट हो गया लіक की लाइट हो गया इस तरह के कहीं सारे अप्लिकेशन था 47 अप्लिकेशन को बैन करने के बाद 175 अप्लिकेशन को फिर से बैन करने का लिस्ट तैयार किया जा रहा है इस लिस्ट में PUBG का भी नाम आ रहा है जो इंडिया में famous game है यहां प्लोग PUBG लवर है तो आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं आप लोग को इंडिया में PUBG को बैन होना चाहिए या फिर नहीं चाहिए जैसा कि देख भी सकते हैं इस लिस्ट आ चुका है जिसमें किलियर बताया जा रहा है कि इंदियाक में भी PUBG को बहुत ही जड़ बैन कर दिया जाएगा तो आप लोग सोच रहे होंगे यदि बैन कर दिया गया तो Play Store और Apple Store से क्यों रिमूब नहीं किया गया तो बहुत ही ज़ल्द आप लोग को Play Store और Apple Store से रिमूब कर दिया जाएगा जिस तरह से TikTok को Play Store और Apple Store से रिमूब कर दिया है उसी परकार यहाँ पे 175 अप्लिकेशन को भी यहाँ पे रिमूब कर दिया जाएगा तो बस आज के वीडियो में बस इतना वीडियो पसंद लाइक कर देना साथी साथ टेकनिकल सलेंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना